भारत बना म्यूजिलेंड के बीच इडन पार्क आउकलेंड में पहला वन्डे मुखाबला केला जा रहा है इस मुखाबले में टीम इंडिया की तरफ से उम्रान मलिक डेब्यू कर रही है आपको बता दे कि उम्रान मलिक को इंडिया का स्पीड स्टर भी कहा जाता है और ऐसा उन्हें इसलिए कहा जाता है क्योंकि उनकी गेंदबाजी लगभग 150 किलोमेटर प्रति घंटे की रफतार को चूती रहती है कई बार ऐसा देखा गया है जब उम्रान मलिक ने 150 किलोमेटर प्रति घंटे की रफतार की गेंदबाजी कई बार की हो IPL में तो इसका नमूना उम्रान मलिक कई बार दे चुके हैं लेकिन पहले वन्ने मुखाबले में भी उम्रान मलिक ने अपनी तूफानी गेनबाजी से कीवी बल्लेबासों को परेशान कर दिया उम्रान मलिक ने डेब्यू पर दो विक्ट तो निकाले ही साथ ही साथ उन्होंने अपनी तूफानी गेनबाजी का फिर से उधारन दे दिया है उम्रान मलिक ने अपने पहले 6 ओवर के स्पेल में दो बार 150 किलोमेटर प्रतिक घंटे की रफतार को छुआ ऐसा उन्होंने अपने दूसरे और 6 ओवर में करके दिखाया आपको बता दे कि उम्रान मलिक ने पहले 150 किलोमेटर प्रतिक घंटे के रफतार से गेनबाजी की फिर उसके बाद उन्होंने 16 ओवर में 153.1 किलोमेटर प्रतिक घंटे के रफतार से गेनद डालते हुए कई रिकॉर्डों को भी तोड़ दिया है आपको बता दे कि उम्रान मलिक द्वारा डाले गई ये गेंद बतार भारती गेंद बाज चौथी सबसे तेज गेंद है भारत के लिए लिमिटेट ओवर क्रिकेट में आपको बता दे कि एक ही वंडे मुकाबले में उम्रान मलिक ने दो बार 150 किलोमेटर प्रती गंटे के रफ्तार से जादा गेंद बाजी की हो ना हो ये दर्शाता है कि आने वाले समय में उम्रान मलिक को टीम इंडिया में बतार रेगुलर बालर के लिए भी देखा जा सकता है उम्रान मलिक ने आज लाइन और लाइन भी अच्छी रखी है साथी साथ उन्होंने अपनी गेंद बाजी पर भी ध्यान दिया है उन्होंने लाइन और लाइन अच्छी रखते हुए तेज तरार गेंद बाजी की है इंडिया में इतने तेज तरार गेनबाज आम तोर पर नहीं मिलते हैं लेकिन उम्रान मलिक ने आज दर्शा दिया है कि अगर इस खिलाडी को लगातार की मिडिया में मौखा दिया जाए तो फिर वो दिन दूर नहीं जब हम भी 160 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से गेनबाजी कराते हुए देख सकते हैं इस खबर में फिलाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इडिया के साथ